चलिए दोस्तों, आज फिर से बनाते हैं शुद्ध नारियल का तेल, extra virgin coconut oil cold press तरीके से। इसमें हम गैस का इस्तेमाल करने वाले नहीं हैं, बिल्कुल धूप में बनेगा ये तेल और इतना शुद्ध होगा, इसके अंदर इतने सारे बेनिफिट्स आपको मिलेंगे ना कि आप एक बार अगर ये ऑयल बना लोगे तो यकीनन दोबारा कभी भी मार्केट वाले ऑयल की तरफ मुड़कर नहीं देखोगे। मैं जब भी Coconut oil बनाती हूँ ना, आप सबके साथ वीडियो ज़रूर शेयर करती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है, बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट नहीं लगता, काफ़ी आसानी से बन जाता है। लेकिन जो लोग भी Coconut oil बनाने की वीडियो पहली बार देखते हैं उन्हें काफ़ी ज़्यादा कठिन लगता है और वो लोग लिखते हैं कि इससे अच्छा है हम मार्केट से जो पैराशूट वाला ऑयल मिलता है ना बीस रुपये वाला, वो ले लेंगे। तो बीस रुपये वाले ऑयल में और इस ऑयल में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। आप एक बार ये शुद्ध नारियल का तेल बना करके देखिए। तो इसके लिए आपको पानी वाला नारियल चाहिए, जितने मर्ज़ी ले लीजिए, मैं चार ले रही हूँ, मैं कभी पाँच लेती हूँ कभी छः, इस बार मैं चार नारियल के साथ बना रही हूँ। तो ये पानी वाला नारियल है, सूखा वाला जो नारियल आता है वो नहीं है। इस नारियल को आप ले लीजिए, मार्केट से छिलवा कर ला सकते हो, ऊपर वाला मोटा वाला जो सख्त वाला पार्ट है वो तो बहुत ज़्यादा इजी हो जाता है बनाना। उसके बाद नारियल को बारीक काट लीजिए, इसके अंदर जो पानी आता है ना उसे आप पी सकते हैं, चेहरे पर लगा सकते हैं, पेट को ठंडा रखता है। फिर इस नारियल को बारीक काट कर अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए। अब इसे पीसना है मिक्सी में डाल करके। मिक्सी में जब ये डालेंगे ना तो बहुत बारीक ही काटिएगा, क्योंकि नहीं तो मिक्सी जो है ना वो अटक अटक के चलती है और गर्म हो जाती है, तो इसीलिए थोड़ा थोड़ा करके पीसें और पीसते वक्त एक से डेढ़ गिलास पानी ज़रूर डाल लें। अब अच्छी तरह से पीसने के बाद इसे छानना ज़रूरी है, क्योंकि हमें तो कोकोनट मिल्क यानी कि नारियल का दूध चाहिए नारियल का तेल बनाने के लिए। तो इसके लिए आप छलनी रखिएगा बोल के ऊपर और उसके ऊपर एक कॉटन का या मलमल का कपड़ा ले लीजिएगा और उसके बाद एकदम निचोड़ करके इसके अंदर से जितना भी मिल्क है ना उसे अलग करना है आपको। हाथ बिल्कुल साफ़ होने चाहिए क्योंकि इस तेल को हम खाने में भी इस्तेमाल करेंगे। और जो वो गूदा बच जाएगा ना दोस्तों तो उसे बिल्कुल नहीं फेंकना। उसके साथ क्या करना है वो मैं आपको एंड में बताऊंगी, काम आने वाली चीज़ है। इससे बनी हुई कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं होगी, मतलब एक भी चीज़ बेकार नहीं जाएगी। और दूध देखिए कितना गाढ़ा है, इस दूध के साथ चाय कॉफ़ी बना सकते हैं, खीर बना सकते हैं, बिल्कुल नॉर्मल दूध की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे रख दीजिए फ्रिज में आठ से दस घंटे के लिए या पाँच से छः घंटे भी काफ़ी होते हैं, ताकि क्रीम जो है ना वो बिल्कुल अलग हो जाए। क्रीम ऊपर जम जाएगी और पानी नीचे बैठ जाएगा। अब इस क्रीम को हमें अलग करना है पानी से तो मुश्किल होगी क्योंकि क्रीम काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होती है। तो इसे आप डीप फ्रीज़र में जहाँ आइस जमती है ना वहाँ रख दीजिएगा आधे घंटे के लिए। देखिए क्रीम इस तरह सख्त हो जाएगी। इससे क्या होगा ना, आप क्रीम पानी से आसानी से अलग कर पाएंगे, बिल्कुल भी मिक्स नहीं होगी क्रीम और पानी, क्योंकि पानी बिल्कुल पानी की तरह ही रहेगा और जो क्रीम है वो सख्त हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे पानी है और ऊपर क्रीम है। तो हमें तो क्रीम चाहिए तेल बनाने के लिए, क्रीम से ही तेल बनती है। और ये जो क्रीम है ना इसे आप चाहे तो अपने बालों में लगा सकते हैं, बहुत सारे डेजर्ट्स बनते हैं, स्मूदीज़ बनती हैं, चेहरे पे लगा सकते हैं, मतलब मल्टीपल यूजेस हैं, बहुत बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है।
बहुत अच्छे हो जाएंगे आपके बाल अगर आप बालों में लगाओगे, त्वचा बहुत मुलायम हो जाएगी और खाने में तो ये स्वाद बढ़ाएगा। ये क्रीम बहुत मीठी होती है। खैर, हम तो तेल बनाने वाले हैं। इस क्रीम को आप किसी कांच के बोल में ले लीजिए और इसे रख दीजिए धूप में 9 से 10 घंटे के लिए। तेल बहुत अच्छी तरह से अलग हो जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर जो तेल की लेयर है ना बिल्कुल अलग हो चुकी है और बीच में कर्ड मतलब दही रहता है, जो क्रीम थी वो थी, और सबसे नीचे पानी। अब हमें इस तेल को अलग करना है, लेकिन यहाँ भी एक ट्रिक्स का इस्तेमाल हम करेंगे। वो क्या, तेल बिल्कुल क्रीम और पानी के साथ ना मिक्स हो जाने का डर होता है जब आप इस तरह से अलग करते हैं। तो यहाँ पर जो ट्रिक्स मैं आपको बताने जा रही हूँ ना वो इस्तेमाल कीजिएगा, बहुत बहुत काम के ट्रिक्स है। इस ऑयल को लीजिएगा, मतलब जो बोल है ये देखिए ऑयल जो ऊपर अलग हुआ है, बीच में क्रीम है, एकदम नीचे पानी है, उसे फिर से रख दीजिए डीप फ्रीज़र में यानी कि आइस बॉक्स में। नीचे आप देख सकते हैं पानी है और ऊपर क्रीम और तेल बिल्कुल अलग हो चुका है। हमें तो तेल चाहिए लेकिन क्रीम भी सख्त हो जाएगी, तो हमें क्रीम और ऑयल को अलग कर लेना है। देखिए तेल किस तरह से जम चुका है और नीचे बिल्कुल नीचे बोल में जो है ना वो पानी है। अब इसे हम रख देंगे फिर से छलनी के ऊपर। देखिए कपड़ा रखा हुआ है उसके ऊपर इसे रख देंगे। पूरी तरह से दिख नहीं पाया, सॉरी वीडियो में आ नहीं पाया। अब ये जो पानी है ना, सिर्फ और सिर्फ यही वाला पानी आपको डिस्कार्ड करना है, इसके अलावा कुछ भी कोई भी चीज़ आपकी वेस्ट नहीं जाएगी। क्रीम निकलने के बाद अलग रह जाती है ऊपर, तो इस क्रीम को भी हम इस्तेमाल करेंगे। कैसे बताती हूँ थोड़ी देर में। फिलहाल ये जो तेल अलग हुआ है ना, बिल्कुल शुद्ध नारियल का तेल कोल्ड प्रेस तरीके से बना हुआ बिना गैस के इस्तेमाल से, उसे आप किसी साफ शीशी में डाल करके रख दीजिए और एक साल तक इस तेल का इस्तेमाल कीजिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। चाहे आप फ्रिज में रखें चाहे बाहर रखें, ये ख़राब नहीं होता है अगर इसमें पानी ना गया हो तो। बस साफ हाथों से या स्पून से ही इसे लीजिएगा जब भी आपको इस्तेमाल करना हो। अब कुछ सवाल आपके मन में आएंगे कि इस तेल का इस्तेमाल क्या हम खाने में कर सकते हैं, क्या बच्चों की त्वचा पर लगा सकते हैं? तो जी हाँ, इससे ज़्यादा शुद्ध तेल आपको और कहीं नहीं मिलेगा। आपने खुद घर पे इसे बनाया है तो आप बच्चों की त्वचा पर इसका इस्तेमाल कीजिए, अपनी त्वचा पर इसे लगाइए, बालों में लगाइए, ऑयल पुलिंग कीजिए, खाने में इसका इस्तेमाल कीजिए। मतलब इससे बेस्ट और कोई ऑयल नहीं हो सकता। बेबी मसाज के लिए तो ये ऑयल सबसे उत्तम माना गया है। जो क्रीम बच गई थी ना, उसे भी आप गैस पे गर्म कर लीजिएगा किसी बर्तन में डाल के, थोड़ा सा तेल निकल आएगा, कम से कम 2 से 3 बार अपने बालों में तो लगा ही लेंगे।
अब
क्रीम निकालने के बाद जो पानी बचा था उसे मैंने सब्जी में डाल लिया था ग्रेवी बनाने के लिए। जो गूदा बच गया था उसके साथ मैंने लड्डू बना लिए गुड़ डाल करके। आप इसके साथ डेसिकेटेड कोकोनट भी बना सकते हैं, मतलब नारियल के गूदे को धूप में सुखा लीजिएगा, बस डेसिकेटेड कोकोनट तैयार है। जब चाहे इसके साथ मिठाइयाँ बनाइए।
तो जब।
भी आप शुद्ध नारियल का तेल बनाएंगे कोल्ड प्रेस तरीके से, इसकी कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं होगी, हर एक चीज़ का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, मतलब नुकसान बिल्कुल भी नहीं है। और इस तेल के जो इतने सारे फ़ायदे हैं वो तो है ही। तो आप भी घर पे Virgin Coconut Oil बनाइए और इसके बहुत सारे फ़ायदे लीजिए।